तो clash of clans में हमारे पास जो नया Hero Hall करके एक नया बिल्डिंग आया है, जिसने अभी ईगल आर्टिलरी की जगह ले ली है। ईगल आर्टिलरी की ही तरह ये भी फाइव टाइल्स का जो तुम्हारा बिल्डिंग है वो ले लेता है। एक दो तीन चार नहीं एट टाइल्स का, ये एट टाइल्स का बिल्डिंग है जो ये जगह ले लेता है, एकदम टाउन की तरह ही बड़ा है। तो इसके अंदर हीरोज़ के ऊपर आज हम लोग थोड़ी डिटेल में बातचीत करेंगे कि हीरो जो एक नया हीरो आया है कैसे तुम उसको अपनी आर्मी में इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि अभी हम लोग पांच हीरोज़ नहीं ले सकते, चार ही ले पाएंगे। कौन से पेट्स उसके लिए अच्छे रहेंगे, अपग्रेडिंग का क्या सीन है, और हीरो के मैकेनिक्स भी पहले से चेंज हुए हैं पहले, तो वो हम लोग सारा कुछ इस वीडियो में देखेंगे। अब सबसे पहले तो ये देखो, ये जो तुम्हारा हीरो का फ्लैग है, पहले क्या हीरो का मैंने अल्टर्स होते थे, लेकिन अब अल्टर्स की जगह आ गए हैं हीरो के फ्लैग्स। अब यहाँ पे तुमको एक चीज़ ये देखनी पड़ेगी कि ये जो हीरो के अल्टर्स थे अब फ्लैग्स बन चुके हैं। आर्चर क्वीन का देख सकते हो, पहले ये चार टाइल्स के होते थे, अब ये दो टाइल्स के बन चुके हैं। ये हो गई एक बात। और पहले क्या होता था, हीरो का जो अल्टर्स होते थे तो हीरो के अल्टर्स भी एक बिल्डिंग की तरह काम करते थे, तो हीरो के अल्टर्स को भी हमें डिस्ट्रॉय करना पड़ता था। अगर हम हीरोज़ के अल्टर्स को यहाँ पे देख सकते हो, एक वार बेस है जो Town Hall 17 का एक बेस था वार में, जिसको मैंने डिस्ट्रॉय किया था। यहाँ पे देख सकते हो ये जो अल्टर्स है, ये अल्टर्स तुम्हारे बिल्डिंग की तरह ही काम करेंगे, लेकिन ये थोड़ा अलग होगा। जो तुम्हारे फ्लैग वाले बिल्डिंग्स है, तो तुम्हारे डेकोरेशंस वाले साइड में हम लोग डेकोरेशंस का यूज़ करते हैं, तो वैसे ये डेकोरेशंस की तरह रहेंगे, बस हीरोज़ को तुम्हें इधर पर मारना पड़ेगा। पहले ये बिल्डिंग की तरह काम करता था, अगर एक सपोज तुम्हारा रह जाता था, अगर तुम इसको नहीं उड़ाते थे तो ये तुम्हारा बिल्डिंग की तरह रह जाता था, ताकि वन परसेंट से तुम्हारा स्टार नहीं होता था। लेकिन अब इधर पर क्या हो गया है, सपोज अगर इधर पर देख सकते हो, एक मैंने इससे मिनियन छोड़ा, मिनियन ने इसको टारगेट नहीं किया, ऐसे चला गया। मतलब ये अभी कोई बिल्डिंग की कैटेगरी में नहीं आता है, ये फ्लैग्स हीरो के ऐसे ही लगे रहेंगे, बस तुम्हें हीरोज़ को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो ये हो गई अल्टर्स की बात। दूसरी चीज़, ये अल्टर्स भले ही तुम्हारे बिल्डिंग जैसा काम नहीं करते हैं, ये मतलब बिल्डिंग नहीं है, इस तरीके का डेकोरेशन टाइप के बन चुके हैं, लेकिन ये जब तुम इनको बिठाओगे तो बिल्डिंग जैसे दो स्टाइल्स की जगह लेती है, ये भी जगह लेंगे। वैसे यहाँ पे देखना थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि मैंने ये सीनरी चेंज करके रखी है, तो अगर सीनरी को मैं ऐसे चला जाऊँगा जंगल सीनरी में, तो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि ये जो हीरो के बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे इसने जगह लेके रखा है। सपोज अगर ये वाला अल्टर मैं पीछे खींचता हूँ थोड़ा, तो इधर से देख सकते हो खाली जगह बन चुकी है, इसको मैं वापस इधर लाऊंगा तो खाली जगह मिल जाएगी। तो ये एक थोड़ा सा अनोखा मैकेनिक्स पहले से इन लोगों ने चेंज किया है कि ये बिल्डिंग जैसा काम करेगा, लेकिन ये बिल्डिंग है नहीं, जब हम अटैक करेंगे तो ये इसके ऊपर नहीं आएगा। अब आ जाते हैं हम लोग Hero Hall के अंदर। ये Hero Hall तुमको फ्री में मिल जाएगा और तुम्हारे Town Hall के हिसाब से तुम्हें जिस लेवल का Hero Hall मिलेगा तुम्हें उसी लेवल का मिनियन प्रिंस भी मिलेगा। सपोज अगर मैं Town Hall 16 पे मुझे Hero Hall मिला लेवल टेन का, जिसके अंदर मैं जाऊँगा तो मुझे लेवल सत्तर का मिनियन प्रिंस मिला था, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो मैं Town Hall 17 पर जा चुका हूँ, तो मेरा मिनियन प्रिंस अभी बूस्ट के साथ नब्बे लेवल का हो चुका है। तो तुम्हें जिस Town Hall पे भी Hero Hall जो भी मिलेगा तुम्हें मिनियन प्रिंस वहाँ पे जितने लेवल का मिलेगा, I think तुम्हें दस लेवल अप करना पड़ेगा उसे। मुझे सत्तर का मिला था तो मैं Town Hall 16 पे उसे टाउन लेवल अस्सी तक खींच पाऊँगा, और total next Town Hall 17 में आने के बाद हम मिनियन प्रिंस को ले पाएंगे दस लेवल अप। और यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली ये है कि मिनियन प्रिंस बहुत ही सस्ता है रॉयल चैंपियन की तुलना में। जैसे तो रॉयल चैंपियन फोर्टी टू लेवल की है, वहाँ पे हमें तीन लाख दस हज़ार लग रही है, उसको लेवल अप करने के लिए। लेकिन यहाँ मिनियन मिनियन प्रिंस हमारा दो लाख दस हज़ार में हो जाएगा सेवेंटी वन लाने के लिए। और वहाँ पर जाने के लिए इसका जो टाइम है, एक चीज़ देखने लायक ये है कि इसका जो प्राइस है वो तो कम है, लेकिन यहाँ पे फिर भी आठ दिन लेगा। अब ये हमें देखना पड़ेगा कि जब मिनियन प्रिंस हमारा अस्सी लेवल के ऊपर जाएगा पचासी के बाद, वहाँ पे ये कितना लेता है। बाकी सुनने में यह आया था कि हीरो के जो अपग्रेडिंग के कॉस्ट्स है वो पहले से रिड्यूस कर दिए गए हैं, तो मुझे ठीक से याद नहीं कि रिड्यूस हुए हैं या फिर नहीं। अब तुम ज़रा कंपेरिजन करके खुद देख सकते हो कि पहले कितना लगता था और अब क्या पहले से कम टाइम लग रहा है या फिर ज़्यादा लग रहा है। जो Hero Hall के अंदर है, Hero Hall के अंदर हम यहाँ पे जब आएंगे तो देखेंगे चार हीरोज़ तुम्हारे सारे जो स्किन से तुम्हारे लगे हुए देख पाओगे। कोई भी हीरो को तुम ऐसे घुमा के देख सकते हो। ये वाला अगर तुम्हें Hero Hall के अंदर देखना है कि Hero Hall कैसा दिखता है, सपोज अगर मिनियन प्रिंस जो आया है, मिनियन प्रिंस के यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं, फिर से बाहर जाएंगे। ये जो नीचे का छोटा वाला आइकन है हैंगर का, यहाँ पे जाएंगे तो ऐसे तुम लोग स्किन्स को देख पाओगे। और Hero Hall के अंदर जो हीरोज़ रहते हैं, यह है Hero Hall के अंदर का ढांचा, देख सकते हो। यहाँ पे पीछे बहुत सारे हीरोज़ के स्टैचूज वगैरह लगे हुए हैं। अभी मिनियन प्रिंस का कोई स्किन नहीं आया है तो ऐसे ये देखने में लग रहा है। अगर तुम हम, हम बारबेरियन किंग के ऊपर जाएंगे, देख सकते हो सारे स्किन्स यहाँ पे फिर से आ चुके हैं। बाकी स्किन्स को जो तुम परचेस कर सकते हो गोल्ड वाले इधर से तुम्हें मिल जाएंगे। ये हो गई नीचे की बात। ऊपर देख सकते हो हमें ऊपर एम्बलम टाइप के देखने को मिलते हैं, किंग का किंग का एम्बलम और आशा क्वीन के लिए बो का, इसके लिए सिंह का और वार्डन के लिए ढाल का और रॉयल चैंपियन के लिए कुछ अलग ही टाइप का एम्बलम दे दिया गया है। और यही चीज़ हमको देखने को मिल जाती है इनके इनके ऊपर। तो अब यहाँ पे आ जाते हैं कि चार हीरोज़ को हम लोग डिप्लॉय कैसे करेंगे। यहाँ पे भी मैकेनिक्स थोड़े ऐसे चेंज हुए हैं, देख सकते हो। जैसे किंग के ऊपर बस ये एक आइकन बना हुआ है स्वॉर्ड का, ये देख सकते हो साइड में। क्वीन के ऊपर स्वॉर्ड और डिफेंस दोनों का बना है। मिनियन प्रिंस के ऊपर बस डिफेंस का बना हुआ है। वार्डन और रॉयल चैंपियन के ऊपर भी दो दो चीज़ों के आइकन बने हुए हैं। तो यहाँ से देखो हम लोग हीरोज़ को अपग्रेड कर पाएंगे। अगर तुम नॉर्मल हीरो की इधर पर जाओगे तो तुम इधर से हीरो को अपग्रेड नहीं कर पाओगे। तुम्हें हीरोज़ को अपग्रेड करने के लिए Hero Hall को विजिट करना पड़ेगा। वहाँ पे आकर अब तुम नॉर्मली ऐसे हीरोज़ को अपग्रेड कर पाओगे, उनकी एबिलिटीज़ जो भी चाहे ऐसे देख पाओगे। अब ये तो हो गई इसके बाद। अब तुमको मैं ये भी बता देता हूँ, ये जो दो आइकॉन्स हैं इनको तुमको यूज़ कैसे करना है। डिफेंस का मतलब ये है कि जब तुम्हारे बेस में हीरोज़ डिफेंड करेंगे, और वार्डन का ये हो गया कि वार्डन जब आप डिफेंस करेगा तो वार्डन स्टैचू बन के नहीं खड़ा रहेगा, वो बाहर घूमता रहेगा। यहाँ पे एक अच्छी चीज़ ये हो गई है कि तुम्हें अगर बेस डिफेंड करना है तो चार अलग अलग हीरोज़ रख सकते हो, और अटैकिंग के टाइप पे जाओगे तब चार अलग अलग हीरोज़ लेके जा सकते हो। और कैसे तुम लोग को हीरोज़ एक्सचेंज करना होगा वो तुम्हें आ ही गया होगा। ऐसे ऐसे जो हीरो तुम एक्सचेंज करना चाहते हो उसको तुम्हें ऐसे लेना होगा। और तुम यहाँ पे जिस ऑर्डर में हीरोज़ को चेंज करके रखोगे, सपोज अगर मैं मिनियन प्रिंस को ले लेता हूँ, इस तरीके के ऑर्डर से जब तुम अटैक करने जाओगे तो हीरोज़ तुम्हारे आएंगे और तुम ऑर्डर ऐसे वापस चेंज भी कर सकते हो। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे ये ले लेता हूँ, यहाँ पे ऐसे किंग को ले लेता हूँ, उधर पे ऐसे आर्चर क्वीन को ले लेता हूँ। तो मैं ऐसे भी ये चीज़ें चेंज अप कर सकता हूँ। अगर तुम्हें ये नहीं पता था तो यहाँ से देख लो, यहाँ बहुत ही आसान सी चीज़ है। और चाहो तो इधर से तुम लोग ये पेट्स भी चेंज कर सकते हो। बाकी पुराने जो पेट्स चेंज करने का चीज़ है और वो इक्विपमेंट्स चेंज करने का तरीका है वो एकदम सिंपल है। और हाँ, Hero Hall तुम्हारा एक और बार अपग्रेड होगा। ये Hero Hall की एचपी बहुत ज़्यादा है, देख सकते हो पाँच हज़ार आठ सौ हो जाएगा अगर मैं ग्यारह लेवल अप कर दूंगा तो, जो कि एक डिफेंसिव बिल्डिंग तो नहीं है लेकिन अपने के ट्रूप्स को रोकने का काम ज़रूर कर देगी।
उसके बाद अगर हम इधर से चाहो तो ये तुम देख सकते हो, अगर तुम यहाँ से भी चाहो तो इनको क्लिक करोगे तो ऐसे अटैकिंग का टाइप पे हीरो चेंज कर पाओगे। डिफेंस पे क्लिक करोगे तो इधर से एकदम वहाँ पे जाकर डिफेंसिव के हीरोज़ को चेंज कर पाओगे। जैसे सपोज अगर मैं रॉयल चैंपियन को चेंज करना चाहता हूँ, रॉयल चैंपियन की जगह मैं किंग को लाना चाहता हूँ तो ऐसे किंग आ जाएगा। मैं मुझे बुड्ढा पसंद नहीं आ रहा डिफेंसिव में, तो मैं वहाँ पर रॉयल चैंपियन को लाना चाहता हूँ, तो ऐसे तुम लोग चेंज कर पाओगे। ये हो गए तुम्हारे जो डिफेंसिव और अटैकिंग के आइकॉन्स हैं, ऐसे तुम इनको चेंजेस कर पाओगे। अब आ जाती है चलो इक्विपमेंट्स की बात। ये आप देख सकते हो एक दो तीन चार, नीचे चार तुम लोगों को ये आई एम्बलम के आइटम्स देखने को मिल जाएंगे। पहला वाला है तुम्हारा आर्मी, इधर से तुम क्लिक करोगे डायरेक्ट आर्मी में घुस जाओगे। इधर से जाओगे तो तुम्हें जो डिफेंडिंग के हीरोज़ हैं, ये बैनर स्क्रीन का मतलब क्या होता है यहाँ पे तुम लोग वो देख पाओगे। एक तरीके से ये इन्फॉर्मेशन टाइप का है। व्यू में जाओगे तो तुम्हारे चार बैनर्स कहाँ कहाँ पे है तुम नजर आ जाएंगे। अगर तुम्हारा बेस बहुत ही बड़ा है तुम्हें नहीं मिल रहे हैं तो तुम ऐसे भी जाके बैनर्स को ढूंढ सकते हो। दूसरा है तुम्हारा इक्विपमेंट, जैसे तुम लोग इक्विपमेंट्स में ऐसे पहुँच जाओगे, जो इक्विपमेंट्स में जाओ तुम इधर से ऐसे कर सकते हो। बाकी उनको लगाने का तरीका एकदम सेम टू सेम पहले जैसा ही है। लास्ट में जाओगे पेट शॉप, तुम जैसे पेट शॉप को भी वो कर पाओगे, क्या कहते हैं उसको, एक्सेस। तो अब इधर पे आ जाते हैं कि जो हमारा नया हीरो आया है जिसका नाम है हमारा मिनियन प्रिंस, तो इसके लिए हमें कौन सा हीरो लेना चाहिए। देखो एक हीरो इसके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, ये जो इलेक्ट्रिक आउल है ये वाला, क्योंकि इलेक्ट्रिक आउल देखो हवा में उड़ उड़ के जाता है। एक तो पहले हम इसको वार्डन के ऊपर यूज़ करते थे, लेकिन अब हम लोग वार्डन के ऊपर बहुत लोग यूज़ करने लग गए हैं, वैसे मैं भी करने लग गया हूँ। ये वाला जो डिगी है ये ये हम लोग यूज़ करते हैं इसके ऊपर। और यहाँ पे तुम्हारा एक अच्छी बात ये हो गई कि अगर तुम्हारा कोई हीरो अपग्रेडिंग पे है तो तुम्हारे या फिर या फिर तुम्हारा कोई हीरो उसके ऊपर है जो अभी उसका हार्ट फुल नहीं है, हीरो सो रहा है जिसको तुम अटैक में नहीं ले पाओगे, तो वो तुम्हें यहाँ पे बता देगा कि एक हीरो स्लीप कर रहा है तो दूसरा हीरो ले लो। कल मैं जब लाइव में आया था clash of clans में रात को, वहाँ पे मैं जब अटैक कर रहा था तो मेरे साथ ये किस्सा हो गया था। तो वहीं पे मैंने ये देखा था कि नोटिस किया था कि हीरोज़ को हम ऐसे ले सकते हैं। दूसरी बात हो गई, यहाँ से भी तुम लोग जा सकते हो पेट शॉप, तुम्हारा अगर जाओगे तो पेट शॉप से भी नॉर्मल पेट को एक्सेस कर पाओगे। किंग के लिए ये बढ़िया रहेगा फ्रॉस्टी, और इसके लिए ये एक बढ़िया रहेगा ये वाला। और अगर तुम चाहते हो कि थोड़ा और इसको वर्सेटाइल बनाना चाहते हो रॉयल चैंपियन की तरह, तो इसके ऊपर तुम लोग, अगर तुम लोग हो बहुत ऊपर, सपोज मैं तो अभी सेवनटीन पे हूँ, तुम्हारा ये जेली अनलॉक हो चुका है, तुम जेली को भी ऐसे इसके ऊपर लगा सकते हो, क्योंकि जेली के साथ ये सब जाकर डिफेंसेस को मारेगा, ये भी बहुत अच्छी बात हो जाती है। अगर तुम चाहो तो फिनिक्स भी इसके ऊपर ले सकते हो, लेकिन मैं फिनिक्स को रिकमेंड नहीं करूँगा। फिनिक्स तुम्हारे किंग के लिए अच्छा है, किंग अगर तुम्हारा बहुत लेवल अप है तो किंग के ऊपर ऑलमोस्ट एवरी टाइम तुम्हें फिनिक्स यूज़ करना है। नॉर्मल वार्डन के साथ तुम ये कर सकते हो। और अब आते हैं हम लोग कॉम्बिनेशन आर्मी क्या यूज़ किया जाए। जैसे कि अगर तुम लोग क्वीन वॉक करते हो तो क्वीन तुम्हारी रहनी ज़रूरी है, तो क्वीन के साथ तुम लोग वार्डन को रख सकते हो। वार्डन के साथ रॉयल चैंपियन ज़रूरी है, रॉयल चैंपियन टीम से बाहर नहीं जाएगी, ये तुम्हें याद रखना है। तुम्हें अगर मिनियन प्रिंस को लाना है तो मिनियन प्रिंस को तुम्हें किंग की जगह पर लाना होगा। सपोज अगर हम ऐसे ले आते हैं, ये आर्मी लेकर जा सकते हो अगर तुम क्वीन चार्ज करते हो तो ये क्वीन चार्ज के साथ तुम लोग वार्डन को भी लास्ट में दे सकते हो, या फिर अगर क्वीन चार्ज में सपोज तुम्हें वार्डन की ज़रूरत नहीं है तो वार्डन की जगह पर भी तुम लोग किंग को ला सकते हो।
क्वीन चार्ज के साथ तुम एक जगह से जाते हो और किंग के साथ दूसरे साइड से तुम फलिंग करते हो या फिर उस जगह पर उस उस तरफ की जगह को उड़ा देते हो सपोज, तो वो हो जाएगा। और इसके साथ हम लोग तुम रॉयल चैंपियन जैसे काम कर सकते हो। रॉयल चैंपियन एक एक साइड से डिफेंस को मारेगी, रॉयल चैंपियन के दूसरे साइड से तुम इसको छोड़ सकते हो रॉयल जेली के साथ, तो डिफेंस को इसको उड़ाने का काम कर देगा। और अगर सपोज तुम समझ लो कि तुम ऐसे नहीं जा रहे हो, तुम फुल एयर अटैक करने जा रहे हो जहाँ पर तुम्हें वार्डन की भी ज़रूरत है, तो मैं रिकमेंडेड नहीं करूँगा कि तुम आर्चर क्वीन को बिठा दो, क्योंकि आर्चर क्वीन भी बहुत बस वो दीवारों के अंदर अटक ना जाए तो। तो वार्स के लिए हम लोग हीरोज़ का स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, तुम जब ग्रैंड वार्डन को इधर से एक्सचेंज करोगे तो ऐसे तुम्हें एयर वाला बुढ़ा चाहिए या फिर ज़मीन पे रेंगने वाला बुढ़ा चाहिए, ये तुम इधर से ले सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छी बात इन लोगों ने इससे कर दी है। तो पहले से गेम और भी ज़्यादा डेवलप हो गया है, देख के भी अच्छा लगा। ये हो गया तुम्हारे ऊपर के टाउन हॉल्स के लिए। अब अगर तुम नीचे का टाउन हॉल्स में आ जाते हो तो जैसे कि ये मेरा Town Hall 13 का बेस है, एक मेरा मैक्स आउट बेस था, एक दूसरा बेस था जो अब तक मैक्स आउट नहीं हुआ है। ये रिसेंटली ही Town Hall 12 से Town Hall 13 पे आया है। यहाँ पे अगर मैं Hero Hall पे जाऊँगा जो कि इधर पे है, इधर के अंदर जाऊँगा तो यहाँ पे देख सकते हो मिनियन प्रिंस मेरा चालीस लेवल का है और यहाँ पे मुझे ये लेवल अप करने के लिए साठ हज़ार डार्क एलिक्सर मांग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो। तो ये, और यहाँ पे अगर मेरा मिनियन प्रिंस सिक्सटी लेवल पे चला जाए, मैंने बारबेरियन किंग मांगना है एक लाख तेईस हज़ार, लेकिन ये मांगेगा दो लाख दस हज़ार। तो मिनियन प्रिंस बहुत ही महंगा मांगेगा जब ये और भी लेवल अप होगा। तो इन द एंड हमें देखना पड़ेगा कि रॉयल चैंपियन से भी ये ज़्यादा महंगा होता है या फिर नहीं, क्योंकि ये भी बहुत ही धमाकेदार हीरो है जो कि लॉन्च किया गया है। देखने में बहुत बैड आ सकता है ये वाला हीरो। ये मत समझना कि तुम्हारा अगर टाउन हॉल एकदम मैक्स लेवल का है, Town Hall 16 का था अपडेट आने से पहले, तो तुम्हें जो Hero Hall है वो तुम्हें मैक्स आउट मिल जाएगा। नहीं, क्योंकि इस बेस पे देख सकते हो ये जो मेरा Town Hall 16 का था, लेकिन मुझे जो Hero Hall मिला है वो है टाउन लेवल सेवन का। तो लेवल सेवन के ऊपर हमें कौन सा मिलियन प्रिंस मिला है? लेवल चालीस का, जो कि Town Hall 13 के ऊपर मिलता है। तो इससे इसका मतलब ये समझना कि तुम्हारा बेस जितना मैक्स आउट होगा, आई थिंक ये मैकेनिक्स या फिर ये सिस्टम वैसे वर्क करता है, तुम्हें ये ये वाला जो हॉल है तुम्हें उस हिसाब से देगा। और एक और चीज़ मैंने तुमको कल के वीडियो में मेंशन कर दिया था, या भी मेंशन कर देता हूँ एक बार फिर से। ये जो चीज़ है तुम्हारी, एक समय इसको कहाँ पे बिठाया था, तो अब तक वो मिला है नहीं। हाँ, ये वाला अगर हम इधर पे आ जाएंगे तो हमें रिसोर्सेज में ये वाली बिल्डिंग मिलेगी। हाँ, तो ये वाली बिल्डिंग मिलेगी। ये वाली बिल्डिंग तुमको इधर इधर से डार्क एलिक्सर के साथ खरीदनी पड़ेगी। लेकिन मैं बोलूँगा कि अगर जिन लोगों ने पहले से ये जो बिल्डर है इधर पर भी वो देखने को नहीं मिलेगा, वो बिल्डर को अगर तुमने पहले से फाइव हंड्रेड जेम्स के साथ अप्रेंटिस को अनलॉक करके रखा है तो ये बिल्डिंग तुमको फ्री में मिल जाएगी। क्योंकि देखो यहाँ से तुम अगर दस लाख एलिक्सर के साथ इसको अनलॉक करोगे तुम्हारा एलिक्सर फालतू में जाएगा, लेकिन वो जो अप्रेंटिस बिल्डर है उसको तुम्हें फिर भी फाइव हंड्रेड जेम्स के साथ अनलॉक करना पड़ेगा। तो पहले अगर तुमने अनलॉक करके रखा था तो बहुत बढ़िया, क्योंकि तुम्हारा बिल्डिंग वो फ्री में तुम्हें मिल जाएगा। अगर नहीं करके रखा था तो नहीं मिलेगा वैसे। और एक एनिमेशन भी है थोड़ा छोटा सा, जो कि तुम्हें शायद अगर तुम खरीदोगे तो देखने को नहीं मिलेगा। तो ये तो हो गई आज की वीडियो के बाद। तो इस वीडियो में बस इतना ही था तुम लोगों को।
थोड़ी स्ट्रैटेजीज बतानी थी इसके साथ, मैं स्ट्रैटेजीज तो नहीं बताई कि कौन सी आर्मी ले जा ले जा सकते हो। हाँ तो क्वीन चार्ज के साथ अगर तुम करते हो तो वो स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हो, अगर वार्डन नहीं आता है तो तुम्हारे तुम्हारे पास, क्योंकि मैं बोलूँगा कि वार्डन को रखने के लिए उसकी एबिलिटी बहुत अच्छी है। भाई कुछ कर नहीं सकते क्योंकि देखो चार हीरोज़ ही बहुत ही ओवर पावर हीरोज़ है, मतलब फाइव हीरोज़ ही, तो एक ना एक को तो बिठाना ही पड़ेगा, या तो किंग को या तो वार्डन को, क्योंकि रॉयल चैम्बर को तुम बिठाना नहीं चाहोगे और ना ही क्वीन को बिठाना चाहोगे। तो अगर तुम क्वीन का यूज़ नहीं करते हो तब क्वीन की जगह पर वैसे कर सकते हो। बाकी तुमको कैसे अपग्रेडिंग का चीज़ है वो भी तुमको मैं दिखा चुका हूँ। और कल मैंने एक वीडियो डाली थी जिसके ऊपर मैंने बातचीत करी थी, अगर तुम गए हो Town Hall 17 में नए नवेले तो तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें कौन सी चीज़ें लेवल अप करनी चाहिए, या फिर और भी कई कई चीज़ें बताई है जैसे स्पेस मैनेजमेंट के ऊपर थोड़ा बातचीत की है, तो वो वीडियो अभी इसके बाद आ जाएगी, ये वीडियो खत्म होने के बाद, तो उस पर जाके देख सकते हो अगर तुमने वो नहीं देखी है तो। तो चलो बाय।